क्रिया कलाप आठ एक क्वथन नली में लेड नाइट्रेट की थोड़ी मात्रा लीजिए, परक्षनली होल्डर से क्वथन नली को पकड़ कर ज्वाला के उपर रख कर गर्म कीजिए, आपने क्या देखा? यदि कोई परिवर्तन हुआ है, तो उसे नोट कीजिए, आप देखे कि भूरे रंग की नाइट्रोजन डायाउकसाइड गैस निकलती है, यह अभिक्रिया इस प्रकार होती है, इस अभिक्रिया में अभिकारक के विगटन के लिए उश्मा की आविश्यक्ता होती है, जिन अभिक्रियाओं में उश्मा और शोशित होती है, उन्हें उश्मा शोशी अभिक्रिया कहते हैं, जब लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है तब वह अलग-अलग घटकों में विगटित हो जाता है एक शुष्क क्वतन नली में थोड़ा सा लेड नाइट्रेट ले अब इसे बर्नर की सहायता से गर्म करे भूरे रंग के गैस निकलती हुए दिखाई देती है तथा पीले रंग का ठोस पदार्थ परक नली में बच जाता है भूरे रंग के गैस नाइट्रोजन डाइ अकसाइड तथा पीला पदार्थ लेड अकसाइड होता है वह गैस जो जलती हुई तीली को तेजी से जलाती है ऑक्सिजन गैस है इसे भी करें एक परखनली में दो ग्राम बेरियम हाइड्रॉकसाइड तथा एक ग्राम अमोनियम क्लोराइड लेकर काज की छड़ से मिलाएए अपनी उंगलियों से परखनली के निचले सिरे को छुएं क्या आपने तापमान में परिवर्तन महसूस किया यह अभिक्रिया उश्मा छेपी है या उश्मा शोशी